Adelaide Strikers versus Perth Scorchers. दोस्तों ये दोनों टीमें ना आमने सामने हैं बिग बैश लीग 2022 एंड 23 मैच नंबर 48 में। अगर हम यहाँ पे Perth Scorchers की बात करें तो क्वालिफाई कर चुका है, लेकिन ये तो चैंपियन है और चैंपियन जो होते हैं वो कहते हैं हम ना हमेशा टॉप पे रहना चाहते हैं। वहीं एडिलेड स्ट्राइकर्स की बात करें, अगर अपने बचे हुए मैच हार गया तो क्वालिफाई ना कर पाएगा, तो एडिलेड चाहेगा ना जी ना मैच जीतते हैं और क्वालिफाई करते हैं, मतलब दोनों टीमों को जीत चाहिए, लेकिन आपको पता है ना जीतेगा तो कोई एक, एक हार जाएगा, तो कौन जीतेगा कौन हारेगा, अगर आप ये जानना चाहते हैं ना तो ये वीडियो आपके लिए। सबसे पहले हम ये जानते हैं हेड टू हेड, जब ये दोनों टीमें इससे पहले आमने सामने आई हैं तब कौन सी टीम किस पे पड़ी है भारी। तो अभी तक इनके बीच में 21 21 मैच खेले गए, जिसमें से एडिलेड स्ट्राइकर्स ने 10 मैच जीता, Perth Scorchers ने जीते 11। अगर हम यहाँ पर देखें जो मामला है ना वो बिल्कुल बराबरी का है। जनवरी के महीने में इनके बीच में 9 मैच खेला गया, 3 मैच जीता एडिलेड ने, 6 मैच जीता Perth Scorchers ने। यानी जो जनवरी का महीना होता है यहाँ पे जो पर्थ की टीम होती है ना एडिलेड के ऊपर भारी पड़ती है। फ्राइडे के दिन इनके बीच में 2 मैच खेला गया और दोनों ही मैच एडिलेड ने अपने नाम पे किया। यानी जो फ्राइडे का दिन होता है जो एडिलेड की टीम होती है ना वो जबरदस्त परफॉर्मेंस करती है Perth Scorchers के ऊपर। लास्ट फाइव मुकाबले की बात करते हैं एडिलेड ने 2 मैच जीता और Perth Scorchers ने जीते 3। अगर हम यहाँ पे लास्ट फाइव मुकाबले की कहानी बयां करें तो यहाँ पे भी कहीं ना कहीं जो मामला है ना बिल्कुल बराबरी का, थोड़ा सा जो एडिलेड की टीम है वो आगे है, लेकिन इसे बहुत ज्यादा नहीं कहते, मतलब जो मामला है ना वो बराबरी का है। तो आज के मैच में क्या होगा चलो जानने की कोशिश करते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना, क्योंकि मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी नहीं हूँ, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अगर आप ही सपोर्ट नहीं करेंगे तो कोई बाहर से थोड़ी ना आएगा। और करना क्या है, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना है, इतना तो कर सकते हैं ना। और अगर आपको सभी मैचों में फायदे में रहना ना तो मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों ने ज्वाइन किया वो तो बहुत ही फायदे में है, तो आप पीछे क्यों, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना काफ़ी ज़्यादा नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें। तो ये जो मैच है ना फ्राइडे 20 जनवरी इंडिया टाइम अनुसार 11 AM, मतलब आप मॉर्निंग, मतलब जब दोपहर होने वाली होगी तब आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हो। यह मुकाबला खेला जाएगा Adelaide Oval Adelaide में। यहाँ के मैदान पे अभी तक टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के 68 मैच खेले गए, जिसमें से 41 मैच में क्या हुआ टारगेट डिफेंड एंड 27 मैच में क्या हुआ टारगेट चेज। मतलब यहाँ के मैदान पे ज़्यादा मैचों में क्या होते हैं टारगेट डिफेंड होते हैं। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 170, 170 रन। टारगेट चेज की बात करें तो 162, 162 के नीचे स्कोर बनेगा, तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 178, 178 प्लस स्कोर बनेगा, तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 162 से 178 के बीच में स्कोर होगा ना तो आप समझ जाना जो मामला ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग यहाँ के मैदान पे जो मैच होते हैं या तो मीडियम स्कोरिंग होता है या तो हाई स्कोरिंग होता है। लो स्कोरिंग की बात करें तो वो कभी कभी होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है ना वो तो ग्रोस है, मतलब शुरू के 2-3 ओवर जो बॉल होता है ना तेज गेंदबाजों का वो थोड़ा सा स्विंग करता है, लेकिन जैसे जैसे मैच थोड़ा सा आगे बढ़ता है ना तो जो बॉल होता है बैट पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से आता है। मतलब यहाँ की जो कंडीशन है वो बैटिंग कंडीशन है। बाउंड्री लेंथ की बात करें 62 मीटर से 80 मीटर की बाउंड्री है, इसलिए यहाँ पे जो मैचेज होते हैं ना ज़्यादातर मीडियम स्कोरिंग मैच होते हैं। अगर हम आज के मैच में पावर प्ले स्कोर की बात करें तो आपको 45 से 50 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 165 से 180 के बीच में देखने को मिल सकता है। और अगर हम यहाँ के मैदान पे दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो एडिलेड स्ट्राइकर ने 66 मैच खेले, जिसमें से 38 मैच जीता, 28 मैच हार गया। मतलब अपने घर में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर पाता एडिलेड स्ट्राइकर्स, एक जीतता है तो एक ऐसे कुछ हार भी जाता है। वहीं दोस्तों Perth Scorchers की बात करें तो 9 मैच खेला, 9 मैच से 3 जीते, 6 हारे। और दोस्तों ये जो 9 मैच खेले ना एडिलेड से ही खेले, एडिलेड के घर में, तो मतलब जो एडिलेड की टीम है ना अपने घर में Perth Scorchers के सामने बढ़िया परफॉर्मेंस करता है। इनको मतलब मैचेस तो जीते हैं लेकिन बहुत ही कम मैचेस जीतने दिया अपने घर में। तो आज के मैच में क्या होगा, सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे एडिलेड स्ट्राइकर्स की, जिन्होंने 12 मैच खेले, 12 मैच में से बस 5 मैच जीता, 7 मैच हारे, इनके 10 पॉइंट्स है। अगर हम इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो आई थिंक 2 चेंज हो सकते हैं आज के खेमे में। क्रिस लिन की वापसी हो सकती है मैथ्यू केली की जगह पे। दूसरे चेंजेस की बात करें तो हैरी कैनवो की जगह पे ना पीटर सीडल अगर पूरी तरह से फिट होंगे तो वो Playing11 में आ सकते हैं। तो ये दो चेंज हो सकते हैं एडिलेड के खेमे में। अगर अभी मैं प्रेजेंट टाइम की इनकी जो बल्लेबाजी की बात करूँ तो पेपर में बहुत अच्छी दिख रही है, क्योंकि मैथ्यू शॉर्ट और ट्रेविस हेड इनकी ओपनिंग जोड़ी हो गई। तीसरे नंबर पर क्रिस लिन और चौथे नंबर की बात करें तो एलेक्स कैरी, पांचवें नंबर पे एडम होज, छठवें नंबर पर कोलिन डी ग्रैंडहोम। तो देख रहे हो भाई साहब जो बल्लेबाजी है कितनी ज़्यादा इनकी ज़बरदस्त है, लेकिन सिर्फ नाम के है, अभी जो मैचेस खेले ना उतनी अच्छी बल्लेबाजी नहीं चली। हाँ, क्रिस लिन और मैथ्यू शॉर्ट बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे हैं, बाकी Alex Carey and Travis Head का देखना पड़ेगा क्या इस मैच में बढ़िया बल्लेबाजी कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। गेंदबाजी की बात करें तो इनकी तेज गेंदबाजी है, अगर पीटर सीडल फिट रहते हैं तो बढ़िया गेंदबाजी करते हैं। हेनरी थॉर्टन को थोड़ा सा रन पड़ता है लेकिन विकेट निकालते रहते हैं, वैसे अगर भी बढ़िया गेंदबाजी करते हैं। लेकिन जो स्पिन गेंदबाजी है कैमरून बॉयज एंड बेन मनानती, ये दोनों मुझे लग रहा है उतनी अच्छी गेंदबाजी नहीं कर रहे हैं। मतलब जब से राशिद खान गए जो इनका स्पिन डिपार्टमेंट है ना वो थोड़ा सा सूखा सूखा नजर आ रहा है, इसलिए ये अभी की बात करें तो बैक टू बैक मैचेज हार रहे हैं। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पे Perth Scorchers की बात करें तो इन्होंने भी बारह मैच खेला, बारह मैच में से नौ मैच जीता, बस तीन मैच हारे, इनके अट्ठारह पॉइंट्स है। मतलब चैंपियन है तो चैंपियन की तरह खेल रहे हैं। अगर हम यहाँ पे इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो आई थिंक कोई भी चेंज ना होगा, सेम Playing11 के साथ उतरेंगे। इनकी जो बल्लेबाजी है कैमरून बेनक्रॉफ्ट तो बढ़िया शुरुआत कर रहे हैं, लेकिन स्टीव स्केंजी ये ना थोड़ा एक आधा मैच में चल रहा है, नहीं तो फ्लॉप हो जा रहा है। लेकिन उसके बाद जो इनकी जोड़ी जमती है एरोन हार्डी और जोश इंग्लिश के बीच में, भाई साहब ये जोड़ी ऐसी है लगातार सभी मैचों में मतलब खड़ी भी रहती है और तेज तर्रार पारी भी खेलती है और मैच को खत्म कर देती है। और जो रही सही कसर होती है कप्तान एस्टन टर्नर आते हैं मार मुर के खत्म कर देते हैं। तो जो इनकी मिडिल ऑर्डर की बल्लेबाजी है भाई साहब बहुत ही ज़्यादा जबरदस्त है। बाकी अगर हम इनकी गेंदबाजी की बात करें तो एंड्रू टाई तो मतलब समझ लो कि आग ही फेंक रहे हैं, इस टूर्नामेंट में बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। जैसन बेहरेनडॉर्फ न्यू बॉल से विकेट चटकाते हैं। बाकी अगर हम यहाँ पे एस्टन अगर की बात करें तो मिडिल ओवर में पकड़ के रखते हैं। तो यहाँ पे जो पर्थ की टीम है ना सभी डिपार्टमेंट में काफी ज्यादा बढ़िया कर रही है, चाहे बल्ले की बात कर लो या फिर गेंद की बात कर लो। वहीं अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट सिक्स मैच के यहाँ पे कंपेरिजन करें तो एडिलेड स्ट्राइकर्स ने अपने लास्ट के सिक्स मैच में बस दो मैच जीता, चार मैच हारा। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 167, एक सौ सड़सठ रनों का, जो कि ठीक ठाक होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें 7.90, ये भी ठीक ठाक होता है। Perth Scorchers की बात करें तो इनका जस्ट उल्टा है, लास्ट के सिक्स मैच में चार मैच जीता, बस दो मैच हारे। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 175, एक सौ पिचहत्तर रनों का। गेंदबाजी एवरेज की बात करें 7.49। तो अगर हम यहाँ पे कंपेरिजन करें तो रिजल्ट में जो पर्थ की टीम है वो तो एडिलेड से बेहतर नजर आ रही है, लेकिन बल्लेबाजी एंड गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो यहाँ पे ज्यादा फर्क नहीं है, मुझे तो बराबरी का मामला लग रहा है। वहीं अगर हम इन दोनों टीमों की चेज और डिफेंड की बात करें, एक दूसरे के सामने कौन चेज करने में बेहतर है और कौन डिफेंड करने में बेहतर है, तो Adelaide Strikers को बारह मैच में चेज करने का मौका मिला पर्थ के सामने, छह में कर लिया, छह में नहीं कर पाया, मतलब एक में चेज कर लेते हैं, एक में नहीं कर पाते। Perth Scorchers को नौ मैच में चेज करने का मौका मिला, पांच में कर लिया, चार में ना कर पाए, मतलब इनकी भी वही कहानी है, एक में चेज कर लेते हैं, एक में नहीं कर पाते हैं। एडिलेड के सामने Adelaide Strikers ने जो हाईएस्ट स्कोर चेज किया है Perth Scorchers के सामने 174, एक सौ चौहत्तर रन, और Perth Scorchers ने जो हाईएस्ट स्कोर चेज किया Adelaide Strikers के सामने 146, एक सौ छियासी रन। वहीं दोस्तों डिफेंड की बात करें तो Adelaide Strikers को नौ मैच में डिफेंड करने का मौका मिला, चार में कर लिया, पांच में ना कर पाए, मतलब डिफेंड में भी जो एडिलेड की टीम है पर्थ के सामने एक मैच में कर पाती, एक मैच में ना कर पाती। और Perth Scorchers की बात करें तो इनको भी बारह मैच में डिफेंड करने का मौका मिला एडिलेड के सामने और छः में कर लिया, छः में ना कर पाए, तो मतलब इनकी भी वही कहानी है, एडिलेड के सामने एक मैच में डिफेंड कर लेते हैं, एक मैच में नहीं कर पाते। Adelaide Strikers ने जो लोवेस्ट स्कोर डिफेंड किया Perth Scorchers के सामने 165, एक सौ पैंसठ रन, और Perth Scorchers ने जो लोवेस्ट स्कोर डिफेंड किया Adelaide Strikers के सामने 133, एक सौ तैंतीस रन। तो भाई लोग बिग बैश लीग 2022 एंड 23 जो मैच नंबर 48 है ना, हमने इसकी सारी एनालिसिस कर ली। अब वही जानते हैं जिसका आप कर रहे हो इंतजार, कौन सी टीम जीत सकती है ये जो मैच होगा। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना। क्यों बनता है? क्योंकि आपका भाई आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत करता है और आपका भाई कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना है, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई है, तो अपने भाई का सपोर्ट आपको करना चाहिए ना। और करना क्या है, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। तो सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस मैच की बात करते हैं, जो मैच है ना वो फोर्टी एंड सिक्सटी का, forty Adelaide Striker and sixty Perth Scorchers. तो अगर आप चाहें यहाँ पे जो मजबूत टीम है Perth Scorchers उसके साथ जा सकते हैं, लेकिन मैं अपनी बात करूँ तो मुझे ऐसा लगता है ये जो मैच है ना Adelaide Strikers अपने नाम पे कर सकता है। इसमें थोड़ा सा रिस्क है, अगर आप ले सकते हैं तो मेरे साथ आ सकते हैं। मुझे लगता है जो ये मैच है ना Adelaide Strikers अपने नाम पे कर सकता है, लेकिन मैं आपको बोलूंगा, क्या बोलूंगा, मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए। क्यों ज्वाइन करना, क्योंकि इस मैच की जो फाइनल prediction होगी ना वो मेरे टेलीग्राम पे आपको मिलेगी। जिन लोगों ने मेरा टेलीग्राम ज्वाइन किया पहले से वो काफ़ी ज़्यादा फायदे में, तो आप पीछे क्यों, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही ज़्यादा नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.